हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एब एबीपी न्यूज आपको रखे आगे एबीपी न्यूज पर दिन भर की बड़ी खबरे हातरस में गैंगरे पीडिता के परिवार का पक्ष जानने गई एबीपी न्यूज की टीम के साथ यूपी पुलिस ने बतसलूकी की पुलिस ने पहले तो एबीपी न्यूज की टीम को गाउं में जाने से रोका फिर कैमरे का वायर निकालने की कोशिश की बाद में एबिपी न्यूज रिपोर्टर को पुलिस गारी में जबरन बैठा कर ले गई पुलिस की बदसलूकी का आलम यही नहीं रुका और एक पुलिस अधिकारी ने समवादाता को चोर तक कह दिया हातरस गैंगरेप की घटना को लेकर हो रही आलोचनाओ के बीच उत्तर परदेश के मुखे मंद्री योगी आदित्यनाथ ने वयान दिया है सियम योगी ने ट्वीट करके कहा कि उत्तर परदेश में माताओं वहनों के सम्मान स्वाविमान को शती पहुचाने का विचार मात रखने वालों का समूल नाश सुनुश्चित है हातरस की घटना को लेकर देश भर में आक्रोश है विपक्षी पार्टियों के कारिकरता भी लगातार यूपी पुलिस पर सवालिया निशान लगाते हुए जगा जगा परदर्शन कर रही है इस बीच कॉंग्रेस निता प्रियंका गांधी दिल्ली में पंच कुईया रोड इस्थित वालमी की मंदिर में हातरस की बेटी के लिए हुई प्राथना सभा में शामिल हुई प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कोरोना वाइरस से संकरमित पाए गए अमेरिका के राश्पती डोनल्ड ट्रम और उनके पत्नी मिलानिया के जल्द स्वास्थ होने की काम ना की है ट्रम और मिलानिया के कोरोना वायरस से संकर्मित होने की आज पुष्टी हुई खुद ट्रम्प ने ट्वीट कर इसकी चानकारी दी बिहार विधानसबा चनाव के लिए RJD और कॉंग्रेस के बीच सीटों के संखिया पर बात तै हो गई है सूत्रों के मताबिक RJD कॉंग्रेस को 70 सीटे देने पर राजी हो गई वामदल 30 RJD 143 सीटों पर चिनाव लड़ सकते हैं हाला कि अभी भी आधिकारिक एलान को लेकर तस्वीर साब नहीं है आथ जह वारी ते झाय Sबकी हो गजए आधिक लेकर लेकर इचा laughed और रात्रों के शक्राम प्रि proceso